तो जी हाँ दोस्तों, आपकी result जारी हो गई है। जी हाँ, आपकी result जारी हो गई है या कब आएगी, जैसा कि आपने थंबनेल देखा होगा, या फिर आपकी फाइनल मेरिट कट ऑफ क्या जाने वाली है, ये आज की वीडियो में मैं दो टॉपिक बताने वाला हूँ, ठीक है। ऑल एआरओ, जितने भी एआरओ हैं सबकी मैं बताने वाला हूँ, तो सभी कोई जुड़े रहो पूरे वीडियो में। डेट भी बताएंगे और कट ऑफ कितनी जाएगी वो भी बताएंगे, ठीक है। तो पूरे वीडियो में बने रहना, क्योंकि पूरे वीडियो में बने रहोगे तो ही आपको समझ में आएगा कि किस तरह से इस बार result आने वाला है या फिर कब आपकी कितनी कट ऑफ जाने वाली है किस एआरओ की, ठीक है। तो चलिए बिना लेट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vikash 400mtr में स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता ही होगा, सबसे पहले हम बात करेंगे सभी एआरओ के result के बारे में कि आपकी result कब आने वाली है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद फिजिकल हुआ, मेडिकल हुआ, अब बची है फाइनल मेरिट की बारी। तो जैसा कि फेज़ वन की भर्ती में बहुत सारे एआरओ की भर्ती हो गई है, सभी का नाम लेना पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन मैं बता दूं 17 से 18 एआरओ जहां पे भर्ती हुई है अदर स्टेट में, उसकी भी result एक ही दिन आएगी। जैसे कि आपको पता होगा, जब हमारी ऑनलाइन एग्ज़ाम हुई थी, क्या हुई थी भाई, ऑनलाइन एग्ज़ाम हुई थी, तो उसका result जो शॉर्टलिस्ट जारी हुआ था वह शॉर्टलिस्ट सिर्फ 1 से 2 दिन के अंतराल में आई थी। आपको ये बात पता होगा। अगर आपकी एग्ज़ाम की बात की जाए तो एग्ज़ाम भी 17 तारीख से 1 तारीख चली थी एग्ज़ाम, 3 तारीख तक चली थी एग्ज़ाम, और सभी एआरओ की एग्ज़ाम इसी बीच में हुई थी। फिजिकल की भी बात की जाए तो 4 से 5 दिन, 5 से 10 दिन के अंतराल में सभी जगह फिजिकल हुई, ठीक है। तो इसी तरह से result की अगर बात की जाए, ऑनलाइन result, तो 1 से 2 दिन के अंतराल में आ गई थी। तो क्या फाइनल मेरिट भी हमारी इसी तरह आएगी? जी हाँ दोस्तों, फाइनल मेरिट जो आपकी है, जो इस बार फाइनल मेरिट बनने वाली है, जो अगस्त के महीने में बताया जा रहा था आने का, लेकिन अगस्त के महीने के में इस बार result नहीं आने वाला है। result कब आएगा वो भी बताएंगे। तो जी हाँ, जैसे कि ऑनलाइन एग्ज़ाम का result 1 से 2 दिन के अंतराल में जारी हुआ था, इसी तरह आपका result जो Agniveer final merit 2023-24 का है, तो वो result भी 1 से 2 दिन के अंतराल में जारी होगा। तो देखिए, ऐसा है कि result आपका जो जारी होने वाला है, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इस result की, अ, ज्वाइनिंग कब है, जो जिनको जिनका सिलेक्शन हो जाएगा, जिनका उनका डिस्पैच कब है। डिस्पैच का डेट है 29 अक्टूबर से, ठीक है, 29 अक्टूबर से डिस्पैच का डेट है, और उससे 20 अक्टूबर के आसपास आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। तो मैं बता दूं आपको कि आपकी result जितने भी एआरओ हैं, 17 से 18 एआरओ, ठीक है ना, जितना 17 से 18 एआरओ है उसकी result आने वाली है अक्टूबर के महीने में, पच्चीस सितंबर से पाँच अक्टूबर के बीच में आएगी, पहले वीक में। मैं बता रहा हूँ, इसी वीक में आपके result आ सकती है, इतना लेट होगा ही होगा। result इससे पहले नहीं आने वाली है, मैं बता रहा हूँ। दो से तीन महीने कहा कि बहुत सारे एआरओ की भर्ती बहुत पहले हो चुकी है, लेकिन आज तक result नहीं आई है। लेकिन एक सोर्स से पता चला है कि हाँ ये result आएगी अक्टूबर के फ़र्स्ट वीक में या सितंबर के लास्ट वीक में। ये बात आपको ध्यान रखनी है। मैं दो वीडियो बनाया हूँ फाइनल मेरिट के ऊपर, उसमें मेरिट कट ऑफ़ बताया हूँ और result का जो डेट बताया था अगस्त के महीना, वो तो फिर नहीं आने वाला है। बहुत सारा डेट निकल के आ रहा था कि अगस्त के महीने में result आएगा, लेकिन अगस्त के महीने में result नहीं देखने को मिलेगा। अब मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, उसके लिए सॉरी है, लेकिन ये डेट कंफर्म है, ये डेट में आपकी result हंड्रेड परसेंट आएगी, ये बात आपको याद रखनी है। result आएगी फ़र्स्ट सेकंड वीक में, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको डिस्पैच के लिए भेजा जाएगा उनतीस अक्टूबर से, मतलब आपकी नवंबर में ही ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। अगर बात की जाए इस बार कट ऑफ की कि क्या कट ऑफ आने वाली है, तो कट ऑफ इस बार जैसा कि रांची आरओ है उसकी कट ऑफ लगभग लगभग 155 से 60 के बीच में रहने वाला है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और भी एआरओ जैसे कि है एआरओ, बहुत सारे एआरओ, तो सभी एआरओ में एक बात याद रखना है, हर जगह भी 150 के ऊपर ही कट ऑफ बनेगा, इससे नीचे तो नहीं बनने वाला है, ये बात आप याद रखो। और बात रही result आने की, तो मैं बताया सितंबर से अक्टूबर के फर्स्ट वीक में result आ सकता है। जिस तरह से आई थी ऑनलाइन एग्जाम की result, उसी तरह से इस बार भी result आएगा एक दो दिन के अंतराल में, ठीक है ना। ये बात आपको याद रखनी है। सारे डॉक्यूमेंट बनवा के रखो अभी से, क्योंकि बहुत कम टाइम मिलने वाला है इस बार डॉक्यूमेंट के लिए। जो जो डॉक्यूमेंट लगेगी उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो वीडियो आप देख लेना, किस किस डॉक्यूमेंट, जो रैली सीट में जो डॉक्यूमेंट लेके गए थे वो सारा डॉक्यूमेंट फिर से लगता है, इसीलिए आप डॉक्यूमेंट बनवा के रेडी रहिए और अपने आप को फिट रखो, क्योंकि अगर आपके बॉडी में एक खरोच भी आता है तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर फिर से मेडिकल होगा आपका, जैसा कि आपको ये बात बताई गई होगी, ठीक है। देख सकते हो मैं धूप में वीडियो बना रहा हूँ, तो एक कमेंट जरूर करना आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो फाइनल मेरिट भी मैं बता दिया हूँ, और कट ऑफ जो जाने वाला है इस बार, कट ऑफ उतना ही जाने वाला, उससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, इस बात को आपको ध्यान रखनी है। और result कब आएगा वो भी मैं बता दिया हूँ। तो यही थी आज की वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो एक कमेंट करो कि जय हिंद, हाँ वीडियो मुझे अच्छा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह का रनिंग नोटिफिकेशन और आर्मी न्यूज़ से अपडेट के लिए। जय हिंद दोस्तों। अगर किन्हीं को रनिंग करने में प्रॉब्लम आ रहा है या फिर किसी भी तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये मेरा दूसरा चैनल का लिंक है रनिंग वाला, इसे जाकर सब्सक्राइब कर ले और इसमें रनिंग से रिलेटेड सभी तरह का टिप्स आपको देखने को मिलेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे।